साथियों, आप अपने परिवार exampur को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
चलिए, welcome to Exampur. Exampur में आप सबका स्वागत है। वेट कर रहे होगे क्योंकि टाइमिंग थी पाँच बजे की, फिर पाँच पंद्रह हुई, बीच में शायद साढ़े पाँच भी था, तो टाइम कभी-कभी कन्फ-, इस आज तो जो हुआ वो कन्फ्यूज़न में हुआ, ठीक है। किसी को साढ़े पाँच पता था, मुझे पाँच पता था, तो इसलिए फिर फाइनली बीच का रख दिया कि साढ़े वो पाँच बज के पंद्रह मिनट। चलिए आ जाइए सब लोग, welcome. आओ आओ आराम से आ जाओ, आराम से आ जाओ, एक मिनट में। राम राम अंकित ठाकुर, राम राम। प्रदीप कुमार, शशांक गुप्ता, गुड इवनिंग। चलिए जल्दी जल्दी जुड़ी, क्योंकि वेट मैं इसलिए कर रहा हूँ एक मिनट, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट होने वाला है। कौन सा? प्रोजेक्शन। मैंने पिछली क्लास में शायद तुमको बोला था कि आज जो टॉपिक स्टार्ट होगा वो आपका होगा सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन, लेकिन नहीं, मैंने मन बदल लिया। मैंने कहा प्रोजेक्शन स्टार्ट करते हैं क्योंकि प्रोजेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसको थोड़ा आराम आराम से पढ़ाएंगे और अप टू द सिलेबस पढ़ाऊंगा, यानी कि जो तुम्हारे सिलेबस में है उसके हिसाब से, जैसे क्वेश्चन आते हैं उसके हिसाब से, और देखना बहुत आसानी से क्वेश्चन बन, बन जाएंगे इसमें, बहुत ही आसानी से क्वेश्चन बनेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। प्रोजेक्शन यानी कि प्रक्षेप। टॉपिक है आपका प्रोजेक्शन यानी प्रक्षेप। अगर इसकी बात करें हम एएलपी के हिसाब से कि ये तुम्हारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, भाई जानना तो पड़ेगा ना कि कितना इंपॉर्टेंट है, तभी तो उसमें पता लगेगा तुम्हें किस में कितना समय देना चाहिए। अब लगे हो मान लो कोई चीज़ आ रही है एक नंबर की और तुमने बता दी उसमें पाँच दिन, तो यानी कि तुम सही तैयारी नहीं कर रहे हो, तुम्हारा तरीका ठीक नहीं है। प्रोजेक्शन कितना इंपॉर्टेंट है? प्रोजेक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगर एक अनुमानित बताएं, मान लें कि दस से बारह नंबर का अगर आता है क्या इंजीनियरिंग ड्राइंग, तो ये मान के चलो पाँच से छः नंबर का उसमें सिर्फ प्रोजेक्शन होगा।
इतना इंपॉर्टेंट है, यानी कि जितना भी इसका पर्स, पूरी इंजीनियरिंग ड्राइंग का जितना भी वेटेज है मार्क्स वाइज, उसका 50% सीधा सीधा किसका है, प्रोजेक्शन का, बाकी का 50% बाकी चीज़ों से। सोचो इतना इंपॉर्टेंट है। लोग डरते हैं, लोग कहते हैं कि प्रोजेक्शन बहुत टफ है, अच्छे से समझाना, अच्छे से ये, मेरे साथ प्रोजेक्शन काफ़ी सरल है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये देखो प्रोजेक्शन होता क्या है, क्या है प्रक्षेप। सिंपल से कुछ भी नहीं इधर उधर देखना है, सीधा समझो क्या है प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन का मतलब किसी चीज की परछाई कहां पर पड़ रही है, समझ रहे हो ना। मान लो कोई वस्तु अगर ये मार्कर मेरे सामने मैं रख देता हूं और जो मैं खड़ा हुआ हूं, बस एक शर्त याद रखना कि जितना भी मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं तुम्हें, उसको मेरा एक एक पॉइंट सुनना, क्योंकि अगर तुम थोड़े भी पॉइंट का इधर उधर तुम उसमें हो गए तो ये विश्वास मानो तुम इतने कंफ्यूज हो जाओगे, वो कंफ्यूजन तुम्हारा दो तीन दिन लग जाएगा उस कंफ्यूजन को सही करने में। इसलिए ध्यान से सुनना मैं कहना क्या चाह रहा हूं, क्योंकि प्रोजेक्शन पढ़ने से पहले इस चीज का भी तुम जानो, प्रोजेक्शन सरल है ये बात सच है, लेकिन इसमें खुद का दिमाग भी लगता है। तुमको टीचर हर चीज नहीं बता सकता प्रोजेक्शन में। इसमें क्या होता है, प्रोजेक्शन का मतलब है तुम कितना खुद सोच पाते हो। कई क्वेश्चन, कई क्वेश्चन नहीं, आपकी इंजीनियरिंग ड्राइंग में दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट ऐसे मिलेंगे जो कि तुम्हारे किसी कॉन्सेप्ट पर बेसिस नहीं होंगे, मतलब किसी कॉन्सेप्ट से नहीं होंगे, वो तुमसे नॉर्मली पूछ रखेगा। वो तुम्हारा क्या चेक करेगा, तुम कितना सोच पा रहे हो। सोचना, तो सोचना, सोचने की कोई ट्रिक नहीं होती है, समझे। अगर उसका भी तुमसे कोई कह दे कि सर इसकी कोई ट्रिक बताओ, ये हम कैसे करें, तो बेटा उसकी कोई भी ट्रिक नहीं होती। वो तुम्हारा खुद का, तुम कितना तुम तेज दिमाग लगा पाओ, तुम्हारी सोचने की शक्ति कितनी है, तो वो है। इसलिए ध्यान से सुनना। अगर तुम फ्रॉम डे वन, यानी कि आज से प्रोजेक्शन स्टार्ट हो रहा है, तो अगर तुम आज से सीरियस होकर चलोगे और इधर उधर बिल्कुल मत पढ़ना। इधर उधर का मेरा मतलब है, मैंने यहाँ पढ़ाया, तुम गए एक किताब तुमने आईटीआई वाली या कोई और किताब तुमने इंजीनियरिंग ड्राइंग की पकड़ी और तुम उसमें से डायग्राम देखने लगे, फिर तुम कह रहे हो कि वो थ्री डी है, आप टू डी में, ये two D, three D, four D, इसमें चक्कर में तुम खुद ही कंफ्यूज हो जाओगे, फिर दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए मुझ पर भरोसा रखो। अगर मेरे पढ़ाने के बाद तुम्हें कुछ करना ही है तो एक काम करना, सीधे क्वेश्चन लगाना, ठीक है ना। हालांकि मैं यहाँ लगवाऊंगा क्वेश्चन, लेकिन अगर कुछ करना चाहते हो तो सिर्फ जाके सीधा क्वेश्चन लगाओ, बस क्वेश्चन सफिशिएंट। इधर उधर की चीजें मत देखना वरना कंफ्यूजन हंड्रेड परसेंट होगा। अब देखो क्या मैं डिस्कस कर रहा था, प्रोजेक्शन क्या है। मान लो ये मार्कर सामने रखा है और मैं जो तुम्हारे सामने खड़ा हुआ हूं, मैं क्या हूं, मेरे ऊपर इस मार्कर की छाया पड़ेगी। यानी कि अगर तुम उधर, तुम जहां से मुझे देख रहे हो, तुम इस मार्कर को तुम देख रहे हो, तो मार्कर के सामने से अगर मैं टॉर्च को निकालूं, मतलब पूरा अंधेरा कर दूं, ठीक है, फिर मैं इधर से टॉर्च लगाऊं, तो टॉर्च की जो रोशनी की किरणें हैं तो वो इसके इस पॉइंट से निकलेंगी, इस पॉइंट से निकलेंगी। कहने का मतलब है इसकी जो परछाई है वो कहां बनेगी, वो यहां पर मेरे ऊपर बनेगी। तो ये जो परछाई बन रही है ये क्या है, यही तो है प्रोजेक्शन, ठीक है, यही है बेसिक चीज से प्रोजेक्शन ये है।
अब प्रोजेक्शन पढ़ने से पहले याद क्या रखना है तुम्हें, प्रोजेक्शन पढ़ने से पहले आपको ये चीजें याद रखनी है कि यहां पर मैं तुम्हें कुछ बेसिक रूल्स बताऊंगा, बेसिक रूल्स बताऊंगा कि प्रोजेक्शन, इस प्रोजेक्शन में ये करते हैं, प्रोजेक्शन में वो करते हैं, प्रोजेक्शन में तमाम चीजें मैं बताऊं। उस बेसिक रूल को आज, आज की क्लास प्रोजेक्शन के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बात मान के चलो, आज की क्लास सबसे ज्यादा इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर तुम आज नहीं पढ़ पाए या तुमने आज की चीज मिस कर दी तो विश्वास मानो तुम अगले दो तीन जितने भी चार लेक्चर प्रोजेक्शन पे लगेंगे उसको तुम नहीं कर पाओगे, क्योंकि रूल्स हैं, जो टेक्निक है वो आज ही से निकलेगी, बाकी चीजें तो सिर्फ होती रहती हैं, वो तो एक अलग चीजें हैं। ठीक है, तो प्रोजेक्शन, अगर प्रोजेक्शन के टाइप्स की बात की जाए तुम्हारे सिलेबस के हिसाब से या नॉर्मली भी, तो प्रोजेक्शन वैसे तो दो भागों का है, जैसे बांटा गया है पिक्टोरियल, दो भाग कौन से हो गए, एक होगा आपका पिक्टोरियल, ऑर्थोग्राफिक। ऑर्थोग्राफ को लंबकोणी प्रक्षेप भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? लंबकोणी प्रक्षेप, यानी कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन। इसको हम चित्रीय भी कहते हैं। देखो एक चीज और, अलग-अलग किताबों में अलग-अलग तरीके दे रखे हैं। अलग-अलग तरीके का मतलब है कोई तुमसे कह देगा प्रोजेक्शन को दो भागों में बांटा गया है, कोई कह देगा तीन में, कोई कह देगा दस में, है कुछ नहीं। यहां पर जो तुम्हें मैं बता रहा हूं वो प्रोजेक्शन किसके हिसाब से, एएलपी के हिसाब से, यानी कि जो इनका बंटवारा किया गया है वो तुम्हें कितना पढ़ना है उतनी ही चर्चा यहां होगी, उसके अलावा कुछ नहीं होगा। तो प्रक्षेप दो तरीके के होते हैं, एक तो पिक्टोरियल यानी कि चित्री, दूसरा है लंबकोणी यानी कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन जिसे कहते हैं। फर्दर इनको भी तीन भागों में बांट दिया गया है, इसको दो भागों में बांटा गया है, एक आपका है फर्स्ट एंगल, एक आपका है थर्ड एंगल। पिक्टोरियल की अगर बात करें, पिक्टोरियल की बात करें तो इस एक है आइसोमेट्रिक, ये है oblique, isometric projection, oblique projection और पर्सपेक्टिव प्रोजेक्शन। ठीक है ना। अगर हिंदी में देखो, हिंदी में, हिंदी में भी मैं बोल रहा हूं, आइसोमेट्रिक को सममिति प्रक्षेप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सममिति प्रक्षेप या, या फिर समपरिणाम, क्या समपरिमाण प्रक्षेप। ठीक है, ऑब्लिक को तिर्यक बोलते हैं, पर्सपेक्टिव को आपका अगर बात करें कि परसेप्टिव, पर्सपेक्टिव जो प्रोजेक्शन होता है उसको क्या बोलेंगे, तो इसको बोलते हैं संदर्भ प्रक्षेप। क्या बोलते हैं? संदर्भ प्रक्षेप। ये तो बेसिक बात थी। अब ऑर्थोग्राफी में क्या है, ऑर्थोग्राफी में फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल। देखो ऑर्थोग्राफिक जब अभी पढ़ोगे ना तुम, तो ऑर्थोग्राफिक जब पढ़ोगे तब तुम्हें समझ आएगा फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन क्या होता है, थर्ड एंगल क्या होता है। और यहां पर मैंने टाइप्स में फर्स्ट और थर्ड ही क्यों रख रखे हैं, first angle, second angle, third angle, fourth angle, ये बाकी के दो एंगल क्यों उड़ा दिए, ये सारी चीजें बत-, बताई जाएंगी। अभी सब बेसिक ये है, प्रोजेक्शन को दो तरीके, एक तो पिक्टोरियल, पिक्टोरियल का मतलब पिक्चर यानी कि चित्रीय। अब यहां से देखो नाम क्या है पिक्टोरियल, तुम्हें क्या क्या पढ़ना है, तुम्हारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखो बेटा, तुम्हारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है जहां से सब कुछ आएगा वो है ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, मोस्ट इंपॉर्टेंट। सारी चीजें तुमसे इसी से पूछी जाएंगी। रीजन है इसका क्यों पूछी जाएंगी वो मैं बताऊंगा। रिक्वेस्ट ये है कि मेरी क्लास को एक एक मेरे नाम से फॉलो करते चलो, मतलब कि मेरा जो जो मैं कह रहा हूं उस, उस जल्दबाजी मत करना, ठीक है, जल्दबाजी में चीजें गड़बड़ हो जाएंगी। दूसरा जो इंपॉर्टेंट है, जो थोड़ा बहुत है, वो है आइसोमेट्रिक। आइसोमेट्रिक और ऑर्थोग्राफिक, बाकी चीजें हल्की फुल्की कहीं एक आध कहीं को धोखे से पूछ लिया एक लाइन किसी ने, अंदर तो वो नहीं पूछेगा, मेन जो अंदर तक पूछेगा वो है ऑर्थोग्राफिक। क्यों, क्यों तुमसे ऑर्थोग्राफिक पूछेगा, आइसोमेट्रिक क्यों तुमसे कम पूछेगा, और ऑब्लिक और पर्सपेक्टिव बहुत नाम मात्र कहीं धोखे में कोई आ गया, ऐसा क्यों है ऐसा। चलो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन। स्टार्ट करते हैं ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन। चलो, लंब कोणीय प्रक्षेप। आज मैं एक काम करूंगा तुम्हारे साथ, काम ये होगा कि पहले तो मैं तुम्हें एक कठिन चीजें दिखाऊंगा, फिर उसको मैं कैसे सरल तरीके से तुम्हारे सामने पेश करता हूं ताकि तुम उसको समझ जाओ। दोनों चीजें, कठिन वाले सरल वाले, दोनों रूप तुम्हारे सामने रखूंगा और तुम देखना। तो पहला क्या है, लंब कोणीय प्रक्षेप यानी कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन पढ़ते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट नाइन, अगर प्रोजेक्शन में पांच क्वेश्चन आएगा तो विश्वास मानो चार क्वेश्चन सिर्फ यहीं से होंगे, एक क्वेश्चन कहीं और अदर पूछ ले तो एक वो किस्मत है या फिर बैड लक है, जो भी कह लो, किस्मत नहीं है। तो ऑर्थोग्राफिक देखते हैं, स्टार्टिंग करते हैं ऑर्थोग्राफिक का। <clears throat> चलिए <clears throat> हाँ, अब देखो प्रोजेक्ट्स, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन क्या है और ये क्यों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले ये जानेंगे। ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन एक प्रक्षेप का एक ऐसा तरीका है जो कि सबसे पहले कौन सा है, टू डायमेंशनल, पहला क्वेश्चन यहीं से निकल गया, क्योंकि वो थ्योरी पूछेगा और कुछ भी पूछ सकता है, जरूरी नहीं सिर्फ कठिन कठिन चीजें पूछे, आपको सरल भी आनी चाहिए, क्वेश्चन को बनाने का तरीका आना चाहिए। मैंने क्या कहा, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन क्यों है इंपॉर्टेंट? क्योंकि वो टू डायमेंशनल प्रोजेक्शन होता है। अगर तुमसे कोई पूछ ले, क्या कह दे कि बताओ ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन टू डायमेंशनल होता है या थ्री डायमेंशनल होता है या, अ, वन डायमेंशनल होता है या फोर डायमेंशनल होता है, कुछ भी, तो तुम्हारा ऑप्शन क्या होगा राइट, कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन टू डायमेंशनल होता है। इसीलिए बेटा ये तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जब बात आती है थ्री डायमेंशनल की तो उसमें चीजें थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं, थोड़ी कठिन हो जाती हैं, और थोड़ी नहीं ज्यादा कठिन हो जाती हैं। तो इसलिए वो, और वो चीज कंस्ट्रक्शन में करवाई जाती है, जब बनाना हो हाथों से, तुम्हारा ऑब्जेक्टिव पेपर है, वहां तुमसे कोई बनवाएगा नहीं, तुम्हें सीधा टिक करवाएगा कि ए बी सी डी कौन सा ऑप्शन सही है बता दो और आगे बढ़ो। तो इसलिए <clears throat> पहली चीज निकल के आएगी ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन हमारा होता है टू डायमेंशनल प्रोजेक्शन। ठीक है, अब करते कैसे हैं टू डायमेंशनल प्रोजेक्शन? जरूरत क्या पड़ी? जरूरत ये पड़ी कोई भी वस्तु होगा, चाहे वो कहीं छोटी सी छोटी बड़ी से बड़ी, जब हम उसका निर्माण करेंगे उससे पहले क्या करेंगे बेटा, ड्राइंग, इंजीनियरिंग ड्राइंग पर, मतलब उसकी शीट पर उसकी ड्राइंग बनाएंगे। मैंने क्या कहा, शीट एक है, है ना, हम कह रहे एक दो शीट ले लो, नक्शे में जब तुम बनाओगे, नक्शा बनाओगे शीट पर, तो तुम्हारी कोशिश ये रहती है, तुम्हारी कोशिश ये रहेगी या इंजीनियर की कोशिश ये रहेगी कि ज्यादा से ज्यादा जानकारी उस चीज के बारे में मैं वहां पर दे दूं। किसके बारे में? जो चीज हम बनाने जा रहे हैं, कहां पर दे दें? ड्राइंग शीट पर दे दें ज्यादा से ज्यादा जानकारी। <clears throat> अब वो ज्यादा से ज्यादा जानकारी कैसे देगा, उसके भी तरीके हैं, वही तो प्रोजेक्शन है कि भाई परछाई पड़ती हुई बता दे कि ये इधर से देखोगे तो ऐसा दिखेगा, उधर से देखोगे तो कैसा दिखेगा, वो हर तरीके से बता देगा। अब देखो, <clears throat> अगर व्यूज की बात करें, यानी कि तुम किसी भी चीज को किस नजरिए से देख रहे हो, व्यूज क्या है, तुम किसी भी चीज को किस नजरिए से देख रहे हो, ये होते हैं व्यूज। अगर हम व्यूज की बात करें तो ऑर्थोग्राफिक में क्वेश्चन कई बार आया है, दस बुक उठाओगे दस में से पांच बुकों में गलत आंसर है, उसका सही आंसर मैं बताता हूं। देखो <clears throat> व्यू की बात करें मतलब तुम कहां से देख रहे हो किसी वस्तु को। अगर मैं कह दूं इस मार्कर का, ध्यान से सुनना यार, मैं बहुत बेसिक से लेके चल रहा हूं, एकदम बेसिक से, और जल्दबाजी बिल्कुल मत करना, <clears throat> जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जल, अगर जल्दबाजी हुई तो दिक्कत है, तो समझने के कहीं ऊपर ना चीजें निकल जाएं। देखो ये मार्कर है, मैं ये कह दूं कि इस मार्कर की तुम्हें ड्राइंग बनानी है, तो मैं पूछूँगा इस मार्कर को तुम कैसे कैसे देख सकते हो, तो तुम क्या कहोगे? बिना कुछ छेड़खानी किए मैं पूछ रहा हूँ, बिना कुछ, अब तुम कहोगे काट दो, ऐसे काट दो, वैसे काट दो, नहीं, बिना कुछ छेड़े इस मार्कर को तुम कैसे कैसे देख सकते हो? तुमने कहा मैं तो ये तो सामने से देख सकता हूँ या ऊपर से देख सकता हूँ या साइड से देख सकता हूँ। जाहिर सी बात है ये अगर ऐसी चीज रखी है तो ऊपर से देख लोगे, सामने से देख लोगे, साइड से देख लोगे, राइट हैंड साइड से देख लोगे या लेफ्ट हैंड साइड से देख लोगे। क्लियर है ये बात, ठीक है। अब देखो इट मींस व्यूज की बात करें तो एक मेरा होता है टॉप व्यू में, एक एक चीज, एक एक पॉइंट बड़ी इंपॉर्टेंट है। टॉप व्यू, <clears throat> दूसरा होता है फ्रंट व्यू। हिंदी वाले, हिंदी में भी बोल रहा हूं, टॉप व्यू इसको हिंदी में तो बोलने की जरूरत नहीं है, जो ऊपर से देखते हैं, कहां से, टॉप से। फ्रंट जो सामने से देखेंगे, ये होता है साइड व्यू। अब साइड व्यू भी फर्दर दो तरीके के होते हैं, ये आपका होता है राइट हैंड साइड व्यू, ये आता, ये होता है लेफ्ट हैंड साइड व्यू, यानी कि सीधे हाथ पर खड़े होके किसी को देखना। अब देखो ये मार्कर है, ठीक है, मान लो <clears throat> ऐसे है, तुम सामने से देख रहे हो तो वो हो गया फ्रंट व्यू, क्या दे फ्रंट व्यू, सामने से। ऊपर से देखोगे इधर जाके ऊपर से तो ये क्या हो गया टॉप व्यू। अगर तुम इधर चले जाओगे तुम, ठीक है, उल्टे हाथ पर चले जाओ, मेरे उल्टे हाथ पर, तो वो लेफ्ट हैंड साइड व्यू हो गया, इधर चले जाओगे तो वो राइट हैंड साइड व्यू हो गया, वही हो गया व्यू। टॉप व्यू ऊपर से देखा, फ्रंट व्यू सामने से देखा, साइड व्यू लेफ्ट से भी देख सकते हो और राइट से भी देख सकते हो, उसे कह दिया साइड व्यू, ठीक है ना। अब आ-, अगली चीज क्या पढ़ी जाए, देखो क्वेश्चन एक बार आया था, क्वेश्चन ये पूछा था कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में मिनिमम, क्या ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में, मैं तुमसे ये क्वेश्चन बोलता हूं, ठीक है, मुझे बताना ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में मिनिमम कितने व्यू बना, बनते हैं, मिनिमम कितने व्यू बनते हैं, कम से कम कितने व्यू बनाए जाते हैं, किसमें, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में। आंसर कर दो तो सही हो जाएगा। बॉटम व्यू कोई सा व्यू नहीं होता, बॉटम व्यू नहीं होता बेटा। <clears throat> ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में मिनिमम कितने व्यू, सिर्फ समझने पे ज्यादा ध्यान दो, और जब मैं क्वेश्चन पूछूँ तो क्वेश्चन को बोलने पर या फिर कमेंट करने पर ध्यान दो, उसके ब-, क्योंकि प्रोजेक्शन में क्या है, सावधानी हटेगी तो दुर्घटना डेफिनेटली घटेगी, ठीक है ना, तो थोड़ा ध्यान दो। <clears throat> मैंने पूछा मिनिमम, न्यूनतम, मिनिमम कम से कम कितने व्यू की आवश्यकता पड़ती है ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में। व्यू तुम्हारे सामने मैंने लिख रखा है, मिला जुला आंसर है सबका। किसी ने कहा मिनिमम टू व्यू होते हैं सर, किसी ने कहा मिनिमम थ्री व्यू होते हैं। कैसा आंसर है ये, मिला जुला, इसको थोड़ा सही करते हैं। अब देखो आंसर मिले जुले हैं, फिफ्टी परसेंट सही है, फिफ्टी परसेंट गलत है।
हमेशा देखना एक चीज और उसी को सही मानना, क्या कि मिनिमम कौन कितने व्यू तुम पढ़ोगे आगे जाके, अभी तुम पढ़ोगे तो और क्लियर हो जाएगा। कम से कम अगर मिनिमम की बात करें तो दो व्यू बनते हैं। कितने व्यू, न्यूनतम कितने व्यू बनेंगे? दो। किसमें? ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में। ये दो न्यूनतम व्यू कौन से होते हैं? एक तो आपका होता है टॉप व्यू और एक आपका होता है फ्रंट व्यू। एक आपका होता है टॉप व्यू, एक आपका होता है फ्रंट व्यू। इंग्लिश वाले विशेष तौर पर मेरी बात को ध्यान रखें, इंग्लिश वाले मेरी बात को ध्यान रखना कि तीन नहीं होता है। जहां भी तीन पड़ा है, मुझे पता है ना तीन है कहीं जगह, तो वो गलत है। मिनिमम टू व्यू होते हैं, ठीक है। हाँ, मैक्सिमम के अगर उसमें बोलो तो आप तीन बोलोगे, तो आप तीन बोल सकते हो एक बार को, ठीक है, तीन या चार, ठीक है। मैक्सिमम अगर ऑप्शन में चार नहीं है तो तीन पे टिक करोगे, ठीक है। अब तुम इधर देखो, एक और इंग्लिश वाले, मैं इंग्लिश वालों के लिए कुछ बोल रहा था, जरूरी नहीं वो टॉप व्यू को तुमसे टॉप व्यू नाम से ही बोल दे। टॉप व्यू को एक चीज और बोलता है वो, टॉप व्यू को एक नाम और दिया है, plan, English for English viewers, ठीक है। और इसको फ्रंट व्यू को उसने एक और नाम दिया है, फ्रंट व्यू या फिर साइड व्यू, ठीक है, दोनों। इसको नाम दिया है एलिवेशन। इंग्लिश वाले विशेष ध्यान रखें, अगर तुमसे क्वेश्चन में कह दिया जाता है कि प्लान उसका क्या होगा तो तुम घबरा मत जाना, ये मत सोचना ये प्लान तो मैं पहली बार सुना हूं। प्लान का मतलब है बेटा टॉप व्यू उसका क्या होगा, ठीक है ना। और अगर तुमसे वो पूछ ले कि इसका एलिवेशन क्या होगा तो एलिवेशन का मतलब है फ्रंट व्यू, और साइड व्यू भी इसमें आ जाता है कभी-कभी, लेकिन जाहिर तौर पर क्वेश्चन के हिसाब से देखोगे तो फ्रंट व्यू ही लोगे तुम इसको। तो इंग्लिश वाले इस चीज को विशेष ध्यान रखें, ठीक है। यहां पर हो गई व्यू की चर्चा, टॉप व्यू, फ्रंट व्यू और साइड व्यू, ठीक है। पहला, अभी, अभी तो अभी भी हम प्रोजेक्शन के अंदर <clears throat> बिल्कुल भी नहीं गए हैं। दूसरी चीज, अब देखना आपके सामने एक स्लाइड आएगी, क्या आएगी? एक स्लाइड, एक इमेज आएगी। उस इमेज को देखो, वो है प्रोजेक्शन। जो इमेज तुम्हारे सामने मैं रखूंगा वो क्या है बेटा? वो होगी प्रोजेक्शन। मतलब किसी भी चीज का प्रोजेक्शन कैसे है, उसमें क्या-क्या चीजें हैं वो देखो, और स्क्रीन पर आने वाली है, चेक करिए उसे, उसको देख लो वो क्या है, वही एक प्रोजेक्शन है। स्लाइड दो, पहली स्लाइड।
Rock star status, sir question कराओ बेटा, क्वेश्चन कैसे करा दें? क्वेश्चन तो अभी तो टॉपिक तो ये खत्म हो जाए तभी तो क्वेश्चन कराएं। बीस से ही क्वेश्चन कराने लगे क्या? हम तो ये समझ के पढ़ा रहे हैं कि यहाँ पर जो पढ़ रहे हैं वो पहली बार पढ़ रहे हैं, हमारा मानना तो ये है। ये देखो, ये सामने तुम्हारी जो वो है, ये कोई क्वेश्चन नहीं है। ये मैंने क्या बताया है तुम्हें, ये देखो कंफ्यूजन थोड़ा अगर तुम देखोगे तुम्हें ये लगेगा अरे सर हमें कंफ्यूज हो गए, कंफ्यूज नहीं। यहां पर एक टी नामक कोई चीज रखी है, कैसी? टी जैसी। वो स्क्रीन में दिखाना जरा, स्क्रीन वो वाली, हाँ हाँ, इधर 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 लिखता हूं मैं। टी कुछ इस तरीके का है, ठीक है ना, हाँ ऐसा है होगा कुछ इस तरीके का एक दृश्य है। इसका प्रोजेक्शन बना के तुम्हें प्रोजेक्शन को समझाया है, ठीक है ना। अब देखो इसमें कई तरीके की लाइनें, ध्यान से समझो इसको। इस ये जो चित्र तुम्हारे सामने दो चित्र दिख रहे हैं, एक आपका देखो प्रोजेक्शन एक प्लेन दिखा रहा है, एरो वाले देखो एक प्लेन है, फिर एक प्रोजेक्टर्स हैं, फिर ऑब्जेक्ट है, रेज ऑफ साइट है, ये सारी चीजें दिखा रहा है। वीपी यानी कि वर्टिकल प्लेन, ये सब क्या है, यही यही सब चीजें तो एक्सप्लेन करनी है। अगर कोई तुमसे कह ये मैंने प्रोजेक्शन तुम्हें बता दिया प्रक्षेप क्या होता है, अब तुम्हें ये इमेज के जरिए एक थ्री डी व्यू में दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, किसमें, थ्री डायमेंशनल तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा हूं मैं, ठीक है ना। ये टी शेप है कोई, मतलब जो कि उल्टा रखा है इस तरीके का, उसकी एक प्रोजेक्शन है। अब देखो अगर इसमें ये तुम्हें जो प्रोजेक्टर्स नाम से देखो जो जो लिखा है प्रोजेक्टर्स, वो क्या है, वो लाइनें हैं रेज की। मान लो टॉर्च तुम इसको इधर से मारते हो तो एक लाइन इधर से निकलेगी, एक इधर से, एक इधर से, तो जो लाइन होती है उन्हें कहते हैं प्रोजेक्शन लाइन या फिर प्रोजेक्टर्स, ठीक है ना, क्या कहते हैं, प्रोजेक्टर्स। और ये ऑब्जेक्ट रखा है, और प्लेन क्या है, जो तल जहां पर परछाई पड़ेगी, क्या पड़ेगी, जहां पर परछाई पड़ेगी उसे कहते हैं तल यानी कि प्लेन। चित्र समझ नहीं आ रहा है, क्या नहीं समझ आ रहा है बेटा इसमें? मान लो अगर ये टी वाला स्ट्रक्चर इसकी जगह ये डस्टर है, तो इसीलिए तो बताया प्रोजेक्शन, डस्टर को सामने से अगर टॉर्च की रेज मारोगे तो एक रे ऐसी निकलेगी, एक किरण ऐसी निकलेगी, तो वही तो तुम्हें उसमें दिखाने की कोशिश की ना, जो चीज अभी समझाई उसको थ्री डायमेंशनल में दिखा रहा हूं। अब ये स्लाइड चली जाएगी और हम कुछ अगले तौर पर चर्चा करेंगे। अब ये स्लाइड चली जाएगी, हटा दो।
सर अगर एक पॉइंट, अरे पॉइंट प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट अभी पढ़ाया तो नहीं है यार, प्रोजेक्ट पहुँचने तो दो, अभी तो मैंने कुछ स्टार्ट भी नहीं किया, रूल भी नहीं बताए हैं, ठीक है। प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट भी होगा, प्रोजेक्शन ऑफ लाइन भी होगा, प्रोजेक्शन ऑफ, अ, प्लेन्स भी होगा, सॉलिड भी होगा, सब होगा, थोड़ा पेशेंस तो रखो। अब देखो आगे अगली चीज पे बढ़ते हैं, कुछ रूल्स डिस्कस करते हैं, कुछ नियम, कुछ नियम डिस्कस करते हैं कि हम प्रोजेक्शन करने से पहले या प्रोजेक्शन करते हैं तो कैसे करते हैं। बात किसकी हो रही है यहां पर? ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन की। समझ लो किसकी बात हो रही है, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन की। सबसे चीज तो यह है कि प्रोजेक्शन करने से पहले हम क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट फाइनल करते हैं। क्वाड्रेंट यानी कि चतुर्थांश, क्वाड्रेंट यानी कि चतुर्थांश, कि हमें पता होना चाहिए कि हमारा चतुर्थांश क्या है। क्या पता होना चाहिए हमारा चतुर्थांश क्या है, पता। अब तुम्हें यहाँ क्वाड्रेंट नहीं पता है, इसके लिए एक इमेज जा रही है, सेकंड इमेज तुम्हारे उस पे आएगी और वहां से देखना कि चतुर्थांश क्या होते हैं। देखो जरा उस सेकंड इमेज को, तुम्हारी स्क्रीन पर जो है। प्रोजेक्शन बहुत ही भारी टॉपिक है, समझ लो, बहुत सरल है लेकिन लोगों को इतनी आसानी समझ नहीं आता, क्यों नहीं आता वो समझ में नहीं आ रहा। चलो आगे बढ़ो, अभी तो बेसिक चल रहा है, अभी दिक्कत करोगे तो कैसे। ये देखो इमेज तुम्हारे स्क्रीन पर है, यहां पर क्या है, क्वाड्रेंट को डिवाइड कर दिया, यानी कि चतुर्थांश तो जानते हो, गणित तो पढ़ी है तुमने, तो सुनो अभी एक बार पढ़ते चलो, जब मैं इसको, इसको समराइज करूंगा ना तो तुम्हें एकदम से चीजें एकदम चुटकियों में क्लियर होंगी। लोगों को क्या होता है, बिल्कुल भी पेशेंस नहीं होता, उन्हें लगता है कि सब चीजें एक ही बार में भर ली जाएं, तो ऐसा नहीं होगा। खाना भी एक बार में नहीं खाते हो, पूरे दिन ही चरते रहते हो। देखो इधर ये क्या है, क्वाड्रेंट में डिवाइड कर लिया है, फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट यानी कि चतुर्थांश में, थर्ड क्वाड्रेंट, और ये आपका हो गया फोर्थ। यानी कि अब सुनो, प्रोजेक्शन करने से पहले, प्रोजेक्शन करने से पहले हमें यह निर्धारित करना है कि हमारा चतुर्थांश क्या है, क्वाड्रेंट क्या है। हम किस क्वाड्रेंट में जब भी प्रोजेक्शन करोगे हमें ये जरूर पता होना चाहिए कि हमारी वस्तु, हमारा ऑब्जेक्ट किस क्वाड्रेंट में रखा हुआ है, समझ रहे हो ना। इसलिए हमने इसको जो मैं बना रहा हूं यहां पर, ये क्या है, मैं बना के तुम्हें दिखा रहा हूं टू डायमेंशनल, और जो तुम्हारे सामने इमेज है वो कौन सी है, वो है थ्री डायमेंशनल, समझे। इसमें देखो वीपी, वीपी क्या होता है, अगर हम इसको ऐसे भी देखें, ये लो थ्री डायमेंशनल भी अगर बनाएं तुम्हारे लिए, इमेज सामने देखते रहना आप लोग। ये वाला उसने बीपी बता दिया, नीचे वाला उसने एचपी बता दिया, ठीक है। वीपी का मतलब है वर्टिकल प्लेन, ठीक है, एचपी का मतलब है हॉरिजॉन्टल प्लेन, ठीक है ना। इसीलिए क्वाड्रेंट में उसने डिवाइड कर दिया है चीजों को। क्या है? हॉरिजॉन्टल प्लेन और वर्टिकल प्लेन। थोड़ा धैर्य रखिए, एकदम से चीजें नहीं हो जाएँगी, ठीक है। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल प्लेन। अब चीजें देखो, अब देखो आगे बढ़ते हैं। डायग्राम तुम्हारे सामने रहेगा, तुम पहले इधर देखने की कोशिश करो। अगर मैं कह दूँ ये सामने जो तुम्हारे डस्टर है ये क्या है, इसका तुम्हें प्रक्षेप बनाना है। क्या बनाना है? इसका प्रोजेक्शन। तो मुझे ये पता होना चाहिए कि ये डस्टर मेरा किस एंगल में रखा है। एंगल का मतलब है किस क्वाड्रेंट में, किस चतुर्थांश में रखा है। तो मैंने इसको यहाँ पर रख दिया, सोचो यहाँ पर मैंने इसको रख दिया। यहाँ पर रखने के बाद अब इसको मैं सामने से देखूँगा, ऊपर से देखूँगा, साइड से देखूँगा, जहाँ से भी देखूँगा, इसके बाद ही तो मैं डिसाइड करूँगा बेटा कि इसका प्रक्षेप कैसा बनेगा। समझ रहे हो ना? उसके बाद ही तो मैं डिसाइड कर रहा हूँ ये कैसा बनेगा। अब तुम्हारे सामने से ये स्क्रीन, वो स्लाइड है, वो चली जाएगी। अब देखो स्लाइड दिखाने का मतलब यही है कि पता रहे कि चीजें थ्री डी में भी कैसे होती हैं, और मेरा कोई मकसद नहीं है। अब देखो, अब यहाँ पर मैं एक एक करके पॉइंट डिस्कस करूँगा। पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट ये है ऑर्थोग्राफिक में कि क्वाड्रेंट को फाइनल कर लो। अब इसको मैं समराइज करूँगा, अब देखो चुटकियों में चीजें आएँगी कि क्वाड्रेंट को फाइनलाइज कर लो, यानी कि चतुर्थांश, चतुर्थांश को फाइनलाइज कर लो कि तुम्हें पता होना चाहिए कौन सा क्वाड्रेंट है हमारा, ठीक है, उसके हिसाब से इसका डिवीजन क्या है, ठीक है ना। चतुर्थांश को फाइनल, फाइनलाइज करते हैं हम कि चतुर्थांश के बारे में पढ़ते हैं हम, ठीक है ना। प्रोजेक्शन अभी स्टार्ट तो हुआ ही नहीं है, अभी हम बेसिक जानकारी पढ़ रहे हैं। लोग जल्दी में होंगे, कह रहे होंगे कि भाई ये सब तो पढ़ा है।
देखो एक रफ फिगर बना रहा हूं, ये है वर्टिकल प्लेन, सामने ये है हॉरिजॉन्टल प्लेन। क्लियर है चीजें, ध्यान से समझो यहां, ठीक है, ये चीज है क्लियर। अब मैं तुमसे कहता हूं, मैं तुमसे ये कह दूं कि यार किसी भी चीज का प्रक्षेप बनाओ, किसके। अब सबसे पहले मुझे डिसाइड, मैंने ये तो पता कर लिया कि ये चतुर्थांश को कैसे डिवाइड किया जाता है, वो मैंने फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ का नाम दे दिया। अब यहां पर आता है कि मान लो ये कौन सा क्वाड्रेंट है, फर्स्ट, कौन सा चतुर्थांश है, पहला। तो यहां पर अगर वस्तु रखी होगी तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे first angle projection. First angle projection यानी कि प्रथम कोणीय प्रक्षेप। बात को समझो, अगर यहां पर पहले क्वाड्रेंट में कोई वस्तु रखी होगी तो उसको हम क्या बोलेंगे, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन यानी कि प्रथम कोणीय प्रक्षेप। इस तरीके से यहां पर रखी होगी तो प्रथम कोणीय, और सेकंड क्वाड्रेंट में रखी होगी, किसमें, सेकंड क्वाड्रेंट में, तो उसको हम बोलेंगे सेकंड एंगल प्रोजेक्शन। कौन सा, सेकंड एंगल प्रोजेक्शन, द्वितीय कोणीय प्रक्षेप। तीसरे में रखी होगी तो हम उसको बोलेंगे थर्ड एंगल प्रोजेक्शन। क्या बोलेंगे, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन, ठीक है। और अगर चौथे में रखी होगी, चौथे चतुर्थांश में, तो उस प्रोजेक्शन का नाम हम बोल देंगे फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन। ध्यान से समझो, अब चीजें आगे बढ़ रही हैं, अब चीजें आगे बढ़ रही हैं, दिमाग को खुला रखना बेटा। यहां पर अब चौथे में क्या करोगे, चौथे में अगर तुम्हारा वस्तु रखा होगा और वो तुमसे कह देगा कि चौथे में, दूसरे में, पहले में, तीसरे में, जहां पर भी वो बताए तो उसको हम नाम दे देंगे। पहले में रखता है तो कहेंगे फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन यानी कि प्रथम कोणीय प्रक्षेप, दूसरे में होगा तो कहेंगे सेकंड एंगल प्रोजेक्शन है कि द्वितीय कोणीय प्रक्षेप, तीसरे में कह देंगे तो तृतीय कोणीय प्रक्षेप, और चौथे में फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन यानी कि चतुर्थ कोणीय, चतुर्थ कोणीय प्रक्षेप। ठीक है, क्लियर हो गया ये। अब धीरे से अब और आगे बढ़ो, ठीक है ना, अब, अब और आगे बढ़ते हैं। प्रथम कोणीय। अब ये देखो कि हम अपने अलग से तुम्हें जानकारी दे रहे हैं, हम अपने भारत में कौन-कौन से प्रोजेक्शन को यूज करते हैं, या ऑल ओवर वर्ल्ड, क्या मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड कौन-कौन सा प्रोजेक्शन इस्तेमाल होता है। तो याद रखना फर्स्ट और थर्ड, पहला और तीसरा प्रोजेक्शन ही मान्य है। कौन सा मान्य है बेटा, first and third angle projection, third angle projection. अब तुम यहां से क्या सीख गए, तुम ये सीख गए कि जब मैंने देखा था कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन कितने टाइप के होते थे, तो याद करो उस फ्लो चार्ट में मैंने लिखा था फर्स्ट और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन होते कितने टाइप के थे वैसे, चार, first angle, second angle, third angle, fourth angle. मैंने लिखा क्या था, फर्स्ट और थर्ड। क्यों? क्योंकि यही all over the world use होता है, सेकंड और फोर्थ को मान्यता प्राप्त नहीं दी गई है, ठीक है। जो जो अपने स्टैंडर्ड, अब जैसे इंडिया का कौन है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, तो बीआईएस ने सेकंड, वो सेकंड और फोर्थ को मान्यता प्राप्त नहीं दी है। आगे चल के इसको भी अभी तुम पढ़ोगे कि क्यों नहीं सेकंड और फोर्थ वैलिड माने जाते हैं, ओनली फर्स्ट और थर्ड को क्यों वैलिड माना जाता है, इस चीज को समझो, ठीक है। अब देखो और आगे बढ़ें, अगर तुमसे कोई कह दे कि फर्स्ट एंगल की बात करें, अब फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन की बात करते हैं। फर्स्ट एंगल का मतलब है मेरी चीजें कहां पर हैं, यहां पर, समझ गए, मेरी चीजें कहां पर हैं, यहां पर। अब बात करें एक पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, किससे, प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट से। ध्यान से सुनो, किससे स्टार्ट करोगे, प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट से। तो ये है तुम्हारा पॉइंट, ये है तुम्हारी वीपी, ये है तुम्हारा एचपी, हॉरिजॉन्टल प्लेन ये रहा आपका, ये रहा वर्टिकल प्लेन, और ये काला काला बीच में जो तुम्हें दिख रहा है ये आपका है पॉइंट। अब देखो जरा, अगर मैं तुमसे कहूं, क्या कहूं कि according to first angle projection, ध्यान से सुनो, अब यहां से प्रोजेक्शन स्टार्ट हो गया है पूरी तरीके से, बेसिक चीजें खत्म हो गई। यहां पर सुनो, अगर मैं तुमसे कहूं कि इफ अ पॉइंट, कोई भी पॉइंट तुम्हारा फर्स्ट एंगल में रखा है, यानी कि किसमें रखा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो मुझे बताओ कि उसका टॉप व्यू कहां बनेगा और कैसे बनेगा। तो बताओ, ये तुम्हारा ये रखा है, यहां से तुम देखोगे जब तो फ्रंट होगा, यहां से देखने पे फ्रंट है, ऑब्जर्वर ये है तो ये फ्रंट देखेगा, ऊपर से देखेगा तो टॉप। अब मैं यहां पर इसका मास्टर डायग्राम बनाऊंगा। मास्टर डायग्राम बनाने से पहले एक चीज याद रखना, एक्स वाई एक लाइन होती है, उसे कहते हैं रेफरेंस लाइन, ठीक है, संदर्भ रेखा भी कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, संदर्भ रेखा। अब ये पॉइंट का तुम मुझे बताओ, जब हमने इसको सामने से देखा, सामने क्या है ये, मैं तुम्हें और अच्छे से समझाऊंगा, रुको मुझे, मैं पेज ले लेने दो एक।
देखो ये पेज तुम्हें दिख रहा है सामने स्क्रीन पर, ये पेज तुम्हें दिख रहा है। इस पेज में मैं मार्किंग करता हूं, थ्री डी में समझाने की कोशिश कर रहा हूं बेटा तुम्हें, थ्री डी में, किसमें, थ्री डी में। ये है तुम्हारा वीपी, ये है तुम्हारा एचपी। ये देखो पेज तुम्हें दिख रहा है, और ये जो बीच की लाइन है जो किसको, जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल प्लेन को जोड़ती है, जो बीच वाली लाइन जहां दोनों पर आके मिलती हैं वो रेफरेंस लाइन कहलाती है। ये पेज आपको दिख रहा होगा, सामने आपको क्या दिख रहा होगा, एचपी, और जो नीचे वाला है जो क्षैतिज है, एचपी मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन क्षैतिज समतल, और ऊपर वाला वर्टिकल। इस केस में मैंने, मैं क्या आपसे कह रहा हूं कि बताओ पॉइंट का प्रोजेक्शन बताओ, पॉइंट क्या है। सपोज करो ये जो कैप है ये पॉइंट है, ये यहां पर एग्जिस्ट करता है, फर्स्ट एंगल में रखा है, ये किसमें, प्रथम कोण में। सामने से देखोगे तो क्या पता लगेगा, तो भी पॉइंट ही पता लगेगा। यहां से तुमने देखा इधर से तो ये पॉइंट इधर बना, ऊपर से तुमने देखा टॉप व्यू तो पॉइंट इधर बना, बना या नहीं बना। अगर हम कह दें इस पॉइंट का नाम ए है, क्या है, इस पॉइंट का नाम ए है, अगर मैं कह दूं इस पॉइंट का नाम ए है तो मुझे बताओ यहां पर जो फ्रंट व्यू बना उसको हम किससे डिनोट करेंगे, उसको हम बोलेंगे ये ए डैश है, टॉप व्यू बनेगा वो ए है। कहानी अभी खत्म नहीं हुई। अगला, अगला रूल, हॉरिजॉन्टल प्लेन को सुनो, अगला रूल सुन लो और पकड़ के चलना इसको, छोड़ना मत वरना क्वेश्चन हो गए गलत। अगला रूल क्या है कि हॉरिजॉन्टल प्लेन को किस पर 90 डिग्री घड़ी की दिशा में रोटेट करना है। क्या करना है, घड़ी की दिशा में, यानी कि, कि जब एक पॉइंट को तुमने यहां देखा, उसका प्रोजेक्शन तुमने वर्टिकल प्लेन पे, तो फ्रंट, फ्रंट व्यू कहां बना, वर्टिकल प्लेन पे, टॉप व्यू कहां बना, हॉरिजॉन्टल पे। तो टॉप व्यू बनाने के बाद हॉरिजॉन्टल को कितने पे रोटेट करोगे, कितने पे घुमाओगे, घड़ी की दिशा में 90 डिग्री पर, तो तुमने उसको क्लॉकवाइज ऐसे घुमा दिया, यानी कि ये सीधा हो गया। It means ये जो यहां पर था, जब तुमने इसको घड़ी की दिशा में घुमाया, अगला स्टेप है ये लास्ट स्टेप, इसको तुमने जब ऐसे घुमाया तो ये जो पॉइंट जो इधर था ये कहीं ना कहीं इधर आ गया। रेफरेंस लाइन क्या है यहाँ पर, रेफरेंस लाइन ये है एक्स वाई। रेफरेंस लाइन क्या होती है, जहां पर वर्टिकल प्लेन और हॉरिजॉन्टल प्लेन दोनों आपस में जाके मिलती हैं, ठीक है ना। तो ये थी रेफरेंस लाइन। अब हम इसको मास्टर डायग्राम जब ड्रॉ करेंगे तो एक्स वाई हमारी रेफरेंस लाइन हो गई, और बेटा एक्स वाई के ऊपर ये क्या है, ये है फ्रंट व्यू ए डैश, और बेटा एक्स, अब ये रोटेट हो गया था तो एक्स वाई के नीचे क्या है, टॉप व्यू। टॉप व्यू को हम ए से डिनोट करेंगे, फ्रंट व्यू को ए डैश से डिनोट करेंगे। ये रहा मेरा final point of projection according to first angle projection. प्रथम कोणीय प्रक्षेप के हिसाब से जो मेरा पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन है उसका मास्टर डायग्राम, फाइनल डायग्राम ये रहा। 90 डिग्री क्लॉकवाइज घुमाने के बाद इस चीज को देख लो।
ये क्या था, किसके हिसाब से था? फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन के हिसाब से बात हो रही है यहां पर। और एक चीज और रखना, ये जो डिस्टेंस है ये हमें नहीं पता कितना है, ये जब क्वेश्चन में देंगे तो उस हिसाब से इसकी मार्किंग कर देंगे। अभी तो मैंने जस्ट क्या कहा कि सपोज करो यहां पर पॉइंट एक रखा है, उसको जब तुमने सामने से देखा, सामने से मतलब यहां से, सामने से देखने पर यहां पॉइंट बनेगा, ऊपर से देखने पर यहां पॉइंट बनेगा। उसके बाद फाइनल स्टेप क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टल प्लेन को, किसको, वर्टिकल प्लेन को टच नहीं करोगे तुम, किसको टच नहीं करोगे, वर्टिकल को। और किसको तुम 90 डिग्री रोटेट करोगे, हॉरिजॉन्टल को। हॉरिजॉन्टल को तुमने 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट किया तो यही पॉइंट आ गया यहां पर। अब तुम फाइनल डायग्राम बना दो, ये है फाइनल डायग्राम। और तुम्हारे पूरे एएलपी में बेटा यही डायग्राम पूछा जाता है फाइनल, कहीं तो बना हुआ दे देगा तो तुम्हें पता होना चाहिए कि ये किस चीज का डायग्राम है, ठीक है ना। ऐसे वहां कोई तुमसे बनवाएगा नहीं, लेकिन अगर तुम्हें ये नहीं पता तो तुम ये कहां से बना लोगे, आप समझे। अब हम आगे चलते हैं और बोलेंगे अब सेकंड एंगल प्रोजेक्शन के हिसाब से, किसके, सेकंड एंगल प्रोजेक्शन के हिसाब से डायग्राम बनाते हैं। मैं तुम्हें प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट बता रहा हूं अभी, कौन सा बता रहा हूं, प्रोजेक्शन ऑफ किसी बिंदु का प्रक्षेप। और इस केस में बिंदु का, मैंने तुमसे अभी क्या चीज कही, मेरी बातें अगर ध्यान से सुनते हो, कमेंट इस समय मत करो प्रोजेक्शन में, इसलिए मैं मना कर रहा हूं कमेंट का, क्योंकि तुम्हारा ध्यान भंग होगा और प्रोजेक्शन में ध्यान भंग होगा तो विश्वास मानो नहीं समझ आएगा, चाहे मैं क्या कोई भी कोशिश कर ले। इसलिए कोशिश करो कि जो मैं कह रहा हूं वो ध्यान से सुनो। मैंने क्या कहा कि फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल ही मान्य है, समझ में आया। जितने भी प्रोजेक्शन बनते हैं वो फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल पे ही बनते हैं, लेकिन प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट का मैं तुम्हें चारों से बताऊंगा, यानी कि फर्स्ट एंगल से भी, सेकंड एंगल से भी, थर्ड एंगल से भी, फोर्थ से बताऊंगा। वहीं तुम इस पॉइंट को निकाल लोगे कि अच्छा सेकंड और फोर्थ क्यों मान्य नहीं है और फर्स्ट और थर्ड क्यों मान्य है। तो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन यहां बता दिया। अब देखो second, second angle projection. Second angle का मतलब है, जैसी मैंने कहा तुम इतनी चीजें सीख गए हो, मैंने कहा सेकंड एंगल, तुम्हारा तुरंत आंसर आया कि सेकंड एंगल का मतलब यह है कि सर हमारी वस्तु, यानी कि अगर पॉइंट की यहां पर बात हो रही तो पॉइंट हमारा किस क्वाड्रेंट में है, तुमने कहा पॉइंट हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में है, क्योंकि फर्स्ट तो ये था, अब सेकंड क्वाड्रेंट में है तो वीपी तो ये है ही, एचपी इधर है, पॉइंट तुम्हारा इधर रखा है, ध्यान से देखो पॉइंट तुम्हारा इधर रखा है, इस पॉइंट को का फ्रंट व्यू बनेगा यहां पर, कहां पर, वीपी पर, और इसका टॉप व्यू बनेगा एचपी पर। इसके बाद का स्टेप क्या था जल्दी बताओ, अब मैं वेट कर रहा हूं तुम्हारे कमेंट का, बहुत स्लो स्लो चलूंगा। इसके बाद का स्टेप क्या है, टॉप व्यू मैंने मार्क कर लिया, अब मैं क्या करूं जल्दी बताओ, अब मैं क्या करूं, अब मैं क्या करूं, शेयर करूं? अरे शेयर तो पहले इसको, अब मैं क्या करूं इसका बताओ, बीच में फंस फंसा हूं मैं, मुझे नहीं पता इसके बाद क्या किया जाए। टॉप व्यू मैंने इधर मार्क कर लिया, अब मुझे ये बताओ अब इसके अगला स्टेप क्या है? 90 डिग्री रोटेट, सही बात है, किस किस, किस डायरेक्शन में? क्लॉकवाइज 90 डिग्री रोटेट, बिल्कुल सही, रोटेट करेंगे अब 90 डिग्री हॉरिजॉन्टल को घुमाऊंगा, ये बात हमेशा याद रखना, 90 डिग्री रोटेशन हॉरिजॉन्टल का करोगे, लड़के कंफ्यूज हो जाते हैं कभी-कभी, ये कह देते हैं कि अरे कुछ कुछ वर्टिकल को घुमा देते हैं, नहीं, जब तुम बेटा अब देखो यहां, यहीं समझदारी तो यहीं आएगी कि देखो हॉरिजॉन्टल को जब तुमने 90 डिग्री घड़ी की दिशा में रोटेट किया क्लॉकवाइज, तो बेटा ये जो पॉइंट है, ये, ये वाली रेखा कहां चली जाएगी? ये जो बिंदु है ये कहीं ना कहीं यहां पर आएगा, हाँ या ना? कहां, कहीं ना कहीं इस पॉइंट के आस, आसपास आएगा। सपोज करो अगर इसके भी तो चांसेस हैं कि ये चीजें इसके ऊपर ही आ जाएं या इसके ऊपर आ जाएं या नीचे आ जाएं, आएगा। अब समझ में आया सेकंड एंगल प्रोजेक्शन क्यों नहीं इस्तेमाल करते हैं? सेकंड एंगल प्रोजेक्शन इसलिए इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि उसमें हमारा प्रक्षेप के बिगड़ने की, बिगड़ने की प्रोबेबिलिटी, बिगड़ने की मतलब उम्मीद, क्या कहेंगे, चांसेस, बिगड़ने के चांसेस ज्यादा होते हैं। कैसे बिगड़ता है? ऐसे बिगड़ता है क्योंकि हॉरिजॉन्टल को जब तुम रोटेट करोगे तो उस पॉइंट के जो वर्टिकल पे पहले से पॉइंट है उसी प्रक्षेप के पॉइंट के ऊपर हमारा हॉरिजॉन्टल का प्रक्षेप भी टकरा जाएगा, और जब टकरा जाएगा तो उस केस में प्रक्षेप बिगड़ जाएगा, तुमको कुछ समझ नहीं आएगा। हो सकता है ये हर बार ना हो, कभी हो जाए इसके ऊपर पड़ जाए, लेकिन ये भी तो हो सकता है कभी इसके एक के ऊपर एक आ गया प्रक्षेप, तब क्या करोगे? अब समझे? ओवरलैपिंग, बिल्कुल सही शिवांशु पांडे, ओवरलैपिंग हो जाएगी। Monika Raj, it can overlap, दोनों टॉप व्यू, टॉप व्यू पर होता है, ठीक है। अब समझे सेकंड एंगल क्यों नहीं? क्योंकि ओवरलैपिंग हो जाएगी किसकी? फ्रंट व्यू की और टॉप व्यू की। It means अब तुम्हारे सामने जवाब है, इसीलिए मैंने कहा जो लड़के स्टार्टिंग में ये कह रहे थे कि सर थोड़ा समझ नहीं आ रहा, मैंने क्या कहा, चीजों को हो जाने दिया करो, आगे बढ़ने दो। एक चीज में नहीं चीजें समझ आती और अब मैं लिख के दे सकता हूं, अब तुम्हें फट से समझ आ गया होगा क्या कि किसी बिंदु को जब हमने प्रथम कोण में रखा तो क्या स्थिति बनी हमारी, जब मैंने उसको द्वितीय कोण में रखा यानी कि सेकंड एंगल प्रोजेक्शन में रखा तो ये चीज ओवरलैप कर गई, उसका टॉप व्यू और फ्रंट व्यू ओवरलैप कर गया, तो हमारा प्रक्षेप बिगड़ गया। बहुत सही रियाज खान, मैंने रिपीट अभी जस्ट किया है, ठीक है ना, कि इस चीज ये वाला हॉरिजॉन्टल प्लेन जब क्लॉकवाइज मिलाओगे तो ये इसको इसके ऊपर वो क्या करेगा, ओवरलैप। जब ओवरलैप कर जाएगा तो बेटा हमारी क्या मास्टर डायग्राम बना के देख लो, एक्स वाई प्लेन ये रहा, रेफरेंस लाइन क्या होती है, रेफरेंस लाइन जो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल को जोड़ती है। अगर हम एक्स वाई के दोनों पॉइंट कहाँ आएंगे, यहां पर एक्स वाई के ऊपर ही आएंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा ए, मान लो ये पॉइंट अगर ए था तो ए डैश हो गया, और अब हमें क्या पता हमारा ए कहाँ आ रहा, हो सकता वो ओवरलैप कर जाए, तो इसलिए यही ए है और यही ए डैश है, इसलिए हम कहेंगे नहीं ये चीज बिल्कुल भी हमें मंजूर नहीं है। तो अब समझे सेकेंड एंगल प्रोजेक्शन क्यों नहीं यूज होता है। अब आगे को बढ़ते हैं, क्या थर्ड एंगल प्रोजेक्शन, आगे को बढ़ेंगे, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन। हम्म, शॉर्ट सर्किट हो जाएगी। वैसे ये यहाँ शॉर्ट सर्किट का वो है नहीं लॉजिक, लेकिन हम समझ रहे तुम्हारी भावनाओं को, हम सुधांशु शेखर आपकी भावनाओं को हम समझ रहे, कहना क्या चाह रहे हो, बिल्कुल। चलो क्या था, अब पढ़ेंगे third angle, third angle projection. Third angle projection में देखो, थर्ड एंगल का मतलब है यहां वाला। अब हमारी वस्तु कहां रखी है, तीसरे क्वाड्रेंट में। तीसरा क्वाड्रेंट बेटा ये है, तो यहां क्या है, एक पॉइंट, प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट पढ़ रहे हैं क्योंकि, तो प्रोजेक्शन ऑफ जब पॉइंट पढ़ेंगे तो हमने पॉइंट इधर रखा। अब देखो फ्रंट व्यू कहां बनेगा, ये है आपका वीपी, ये है आपका एचपी। फ्रंट व्यू बना वीपी पर इधर। थर्ड एंगल प्रोजेक्शन बहुत कंफ्यूजिंग चीज है, ध्यान से पढ़ना इसको, अभी तो तुम रुको। तो इस पॉइंट ए है, यहां इसका फ्रंट व्यू बना, टॉप व्यू उसका कहां बनेगा? अब तुम कहोगे सर टॉप व्यू तो ऊपर से देखा जाएगा, कि हाँ देखा तो ऊपर से ही जाएगा, लेकिन उस केस में हम ये मानते हैं कि टॉप व्यू मेरा यहां बनेगा। अगला स्टेप 90 डिग्री हॉरिजॉन्टल को रोटेट कर दो तो ये पॉइंट यहां आ जाएगा। तो जो मेरा मास्टर डायग्राम बनेगा एक्स वाई रेफरेंस के लाइन से, तो नीचे होगा मेरा फ्रंट व्यू, ऊपर होगा मेरा टॉप व्यू। किसके हिसाब से? थर्ड एंगल प्रोजेक्शन के हिसाब से। अब देखो, अब देखो क्या दिक्कत है यहां पर, यहां और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में तुम्हें और क्या-क्या चीजें याद रखनी है। ये चीज याद रखनी है तुम्हें कि बेटा इधर फ्रंट व्यू जब भी तुमसे कोई पूछे, ये तुम अपनी समझ के लिए जो भी चाहो कर लो। हकीकत क्या होती है? हकीकत ये होती है जब हम टॉप व्यू देखते हैं तो हमारा ऑब्जर्वर यहां पर होता है। ऑब्जर्वर मतलब देखने वाला।
ऑब्जर्वर कहां पर है? ऊपर है, टॉप व्यू तो ऊपर ही है। तो थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में अगर तुमसे कोई कह दे, क्या कह दे, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में कोई तुमसे क्वेश्चन कर दे कि बेटा ये बताओ थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट मतलब वस्तु है जो जिसका प्रक्षेप तुम ले रहे हो, वो किसके बीच में पड़ेगा, मतलब किसके बीच में पड़ रहा है। तो देखो ऑब्जर्वर और वस्तु तुम्हारी यहां रखी, तो तुम कहोगे उसका तुम्हारा आंसर क्या होगा कि नहीं हमारा ऑब्जेक्ट किसी के भी बीच में नहीं पड़ेगा। क्यों उसने ऐसा क्वेश्चन क्यों पूछा? क्योंकि जब आप फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन पढ़ते हो ना, तो फर्स्ट एंगल में यहां पर होती है, ऑब्जर्वर यहां होता है, तो हमारी वस्तु जो होती है वो प्रोजेक्शन प्लेन और ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर के बीच में होती है। लेकिन थर्ड एंगल में ऐसा नहीं है। थर्ड एंगल में क्या है कि हमारी वस्तु और ऑब्जर्वर के बीच में क्या पड़ रहा है, प्लेन। याद रखना ये क्वेश्चन दसों बार पूछा गया, घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछता है वो, इसलिए याद रखना जब भी थर्ड एंगल की बात होती है तो हमारा जो ऑब्जर्वर है और ऑब्जेक्ट है दोनों के बीच में क्या आता है, प्रोजेक्शन प्लेन। कहीं भी देख लो, जब हम फ्रंट व्यू की बात करेंगे तो तुम्हें क्या लग रहा है फ्रंट व्यू में यहां पर ऑब्जर्वर खड़ा होता है? नहीं, गलत। फ्रंट व्यू में ऑब्जर्वर असलियत में यहां पर होता है, ठीक है। भले हम प्रक्षेप बनाते यहां पर हैं, जैसे टॉप व्यू में कर रहे हैं, थर्ड एंगल में यही एक कॉन्फ्लिक्ट है, ठीक है ना। उसको हमेशा याद रखना, उसका कोई और सॉल्यूशन नहीं, आपको याद रखना पड़ेगा। बिल्कुल विवेक, विवेक परिवार यादव सर इंडिया में फर्स्ट एंगल, हाँ बिल्कुल। अभी ये भी बताएंगे कि इंडिया में क्या यूज होता है और यूएस में क्या यूज होता है या बाकी अदर कंट्रीज में क्या यूज होता है। धीरे धीरे चलो। तो कहने का मतलब ये है कि बेटा जब थर्ड एंगल प्रोजेक्शन की बात होगी तो थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या बीच में आएगा, प्रोजेक्शन प्लेन बीच में आ रहा है, किसके, ऑब्जर्वर और ऑब्जेक्ट के। लेकिन जब फर्स्ट एंगल की बात होगी तो फर्स्ट एंगल में ऑब्जर्वर और प्लेन के बीच में आएगा ऑब्जेक्ट। ये डिफरेंस है, याद रखना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अभी चीजें खत्म नहीं हुई हैं, अभी बहुत बची है, इसमें बेसिक ही चल रहा है ये प्रोजेक्शन ऑफ किसका, पॉइंट का। अब बात आती है फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन की। फोर्थ एंगल का मतलब है हमारी वस्तु यहां पर है, ये है आपका एचपी, ये है वीपी। फोर्थ का मतलब इस क्वाड्रेंट में <coughs> चीजें रखी हुई हैं, तो रख दो यहां पर, ये पॉइंट है, ठीक है ना। फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन के हिसाब से सामने से देखा फ्रंट व्यू कहां बना, यहां पर। ए को हमने कर लिया ए डैश। टॉप व्यू कहां बना, इधर पर। उसके बाद का अगला स्टेप, हॉरिजॉन्टल प्लेन को 90 डिग्री रोटेट करोगे तो बेटा आ गई ना घूम फिर के वही बात कि हॉरिजॉन्टल को जब तुम रोटेट करोगे इधर पर तो क्या हो जाएगा, overlapping. Sir master diagram of third, overlapping हो जाएगा।
फोर्थ में भी क्या हो रही है, देखो ओवरलैपिंग हो रही है कि नहीं, बोल दो एक बार, ओवरलैपिंग अगेन, बिल्कुल सही। It means first, it means first and third, यानी कि पहला और तीसरा कोणीय प्रक्षेप ही मान्य है। Second and fourth is not valid, ये दोनों मान्य नहीं हैं, ये मान्य है, समझे। और रीजन तुमको पता है, ओवरलैपिंग हो गई है। इसलिए जितना भी हम पढ़ेंगे और जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो फर्स्ट और थर्ड से ही पूछे जाएंगे आपको, सेकंड फोर्थ से नहीं पूछे जाएंगे। क्यों नहीं पूछे जाएंगे, जवाब मैंने दे दिया है, जवाब मैंने दे दिया है। अब देखो आगे बढ़ते हैं, फर्स्ट एंगल की चर्चा और थर्ड एंगल की चर्चा थोड़ी और, किसकी, अब देखो यहां तक की समरी मैंने, यहां तक जो चीजें तुम्हें समझाई वो क्यों समझाई, वो इसलिए समझाई कि पहले तो हम ये जान लें कि सेकंड और फोर्थ क्यों नहीं पढ़ते हैं, वो हमने जान लिया। अब हम सेकंड और फोर्थ की बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे, उनको छोड़ देंगे। अब हम बात करेंगे फर्स्ट की, फर्स्ट एंगल, फिर बात करेंगे थर्ड एंगल, समझे, फर्स्ट एंगल और थर्ड। देखो इसमें क्या-क्या चीजें तुम्हें याद रखनी है। फर्स्ट एंगल का मतलब क्या है अगर कहें तो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में चीजें रखी हैं, ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट किसमें है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ऑब्जेक्ट इन फर्स्ट। थर्ड में क्या है, ऑब्जेक्ट इन थर्ड। ये याद रखना है पहली चीज बेस। अब यहां इसी तुम ये जो अभी मैं बता रहा हूं ये समझ गए, मतलब इसको याद रख लो, बाकी पुराना अपने आप याद रहेगा। फर्स्ट एंगल में क्या है, ऑब्जेक्ट फर्स्ट क्वाड्रेंट में, थर्ड एंगल में, थर्ड एंगल में थर्ड क्वाड्रेंट में। दूसरी चीज की याद रखनी जो बेहद इंपॉर्टेंट, जिससे कई बार क्वेश्चन पूछा, क्वेश्चन में तुमसे ये नहीं पूछा जाएगा, इतना सरल भी नहीं पूछेगा, पूछ ले तो अच्छी किस्मत है, लेकिन मेरे हिसाब से इतना सरल नहीं पूछेगा कि बताओ फर्स्ट एंगल में ऑब्जेक्ट कहां पर रखा है। वो तो सबको पता है, फर्स्ट एंगल में मतलब पहले क्वाड्रेंट में रखा है, पहले चतुर्थांश में रखा है। दूसरी चीज जहां से पूछेगा वो ये है कि बेटा फर्स्ट एंगल में, फर्स्ट एंगल क्या था, ये था। फर्स्ट एंगल में ऑब्जेक्ट किसके, ऑब्जेक्ट जो होता था वो ऑब्जर्वर एंड प्लेन, प्लेन के बीच में, मैं एकदम नॉर्मल लैंग्वेज यूज कर रहा हूं। ऑब्जेक्ट कहां आता था फर्स्ट एंगल में? ऑब्जेक्ट आता था ऑब्जर्वर एंड प्लेन के बीच में, समझ गए? ये चीज याद रखनी है। और थर्ड एंगल में क्या है? ऑब्जेक्ट जो मेरा होता था, नहीं यहां पर क्या आता था, यहां जो प्लेन होता था प्रोजेक्शन प्लेन, वो किसके बीच में आता था? ऑब्जेक्ट और ऑब्जर्वर के बीच में। व्हाट्सएप वाली भाषा का इस्तेमाल किया है मैंने यहां लिखने में ताकि आसानी से समझ सको। ऑब्जेक्ट किसके, फर्स्ट एंगल में जो मेन चीज है जहां से दसों बार क्वेश्चन पूछा गया है, ऑब्जेक्ट, ऑब्जर्वर और प्लेन के बीच में आएगा फर्स्ट एंगल में, थर्ड एंगल में प्लेन यानी कि प्रोजेक्शन प्लेन, प्लेन ऑब्जेक्ट और ऑब्जर्वर के बीच में आएगा। हिंदी में बेटा, हिंदी में ही तो बोल रहा हूं, हिंदी में देखो ऑब्जेक्ट यानी कि फर्स्ट एंगल के हिसाब से, फर्स्ट एंगल के हिसाब से वस्तु किस किस के बीच में आएगी? ऑब्जर्वर यानी कि जो देख रहा है, और प्लेन, प्लेन मतलब जहां पर उसकी छाया पड़ेगी उसके बीच में आएगा। और थर्ड एंगल में क्या होगा? जो प्लेन होता है जहां प्रक्षेप पड़ता है वो आता है किसके बीच में? वस्तु के और देखने वाले के बीच में। क्लियर है? यहां से डायग्राम याद होना चाहिए ये वाला, ठीक है। ये प्लेन है आपका वीपी और एचपी। थर्ड एंगल में देख लो, यहां पर अगर वस्तु है और ऑब्जर्वर यहां होता है उसका, ऑब्जर्वर यहां होता है उसका। और एक चीज और याद रखनी है, ठीक है ना, दूसरी चीज क्या याद रखनी है, दो चीजें, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैं बता रहा हूं, अगर तुम इसको सिर्फ मस्ती समझ रहे हो तो एक अलग बात है। तीसरी चीज जो एक और इंपॉर्टेंट है, यहां पर आपको पता है थर्ड एंगल में क्या होता है, जो हमारा प्लेन होता है प्रोजेक्शन का, वो कहां आता है? बीच में। It means, it means plane जो है, प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन, इसे हम ट्रीट करते हैं, is treated as, हिंदी में मैं बोल रहा हूं, हिंदी, हिंदी वाले हिंदी देखते चलें। प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन को हम कैसे मानते हैं? ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी। फर्स्ट एंगल, वो थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या है, जो हमारा प्रोजेक्शन प्लेन है उसे हम कैसे ट्रीट करते हैं? पारदर्शी, यानी कि ट्रांसपेरेंट। तभी तो बेटा हो पाएगा। अब तो समझ जाओ, मान लो एक एकदम चीजें समझ रहे हो ना, अब तो समझ जाओ जो मैं कहना चाह रहा हूं। ये आपका अगर थर्ड एंगल है तो यहां पर ये वाला जो प्लेन है या ये वाला, इसको हम ट्रीट करेंगे पारदर्शी, तभी तो उसका प्रक्षेप बनाता है, बनता है। अब यहां पर अगर तीसरे में रखी है वस्तु तो इधर से देखेंगे इसको हम, अगर ये पारदर्शी नहीं होगा तो हम यहाँ का, यहाँ पर खड़ा व्यक्ति इस चीज को कैसे देख पाएगा, है ना। तो इसलिए इसको हम ट्रीट करते हैं पारदर्शी। ये तीन चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं। चौथी, अब अगली चीज और मैं लिख रहा हूं, इसको ऊपर वाले को मिटाऊंगा, अगली चीज और लिखूंगा, वो लिखूंगा इसका साइन क्या होता है, वो चलो एंड में बताऊंगा साइन। एक चीज और लिख लो यहां पर अगर लिखना चाहो, वो चीज ये है कि फर्स्ट एंगल का यूज होता है इंडिया में, इसलिए अब तुम जितने भी क्वेश्चन करो, क्वेश्चन भले तुमसे कभी पूछ ले थर्ड एंगल के बारे में, लेकिन आप जितना कंस्ट्रक्शन में क्वेश्चन करते हो वो सिर्फ फर्स्ट एंगल में ही करोगे, क्योंकि इंडिया में जो भी बनता है वो बनता है फर्स्ट एंगल। और थर्ड एंगल बेटा कहां बनता है? यूएसए एंड अदर कंट्रीज, यानी कि अमेरिका में और कुछ बाहरी कम, सारी तो नहीं, कुछ बाहरी कंट्रीज में, बाहरी देशों में थर्ड एंगल का यूज होता है, इंडिया में नहीं होता है। समझ गए? अब आगे बढ़े। अब फर्स्ट एंगल का साइन क्या होता है और थर्ड एंगल का साइन क्या होता है, कैसे पहचानते हैं? वहां लिखेंगे तो है नहीं कि it is a first angle projection, मतलब अगर तुम ड्राइंग में बनाओगे तो क्या होता है, एक ये हो गया, ये होता है आपका फर्स्ट एंगल का साइन। किसका साइन है ये? सिंबल फर्स्ट एंगल का, प्रथम कोणीय प्रक्षेप का ये साइन है। ट्रांस सतदीप सिंह, ट्रांसपेरेंट का हिंदी मैंने बोला था पारदर्शी, क्या होता है? पारदर्शी, ठीक है। और अगर थर्ड एंगल की बात करें, थर्ड एंगल की, ये आपका नीचे वाला है थर्ड एंगल का साइन। इसका मतलब क्या है, जो ये चीज होती है ये होता है आपका टॉप व्यू, और जो ये चीज होती है ये आपका या तो फ्रंट व्यू या फिर साइड व्यू ले लो इसको, अभी तो फ्रंट व्यू अज्यूम करके चलो, ठीक है ना। ये आपका है फ्रंट व्यू, ये होता है टॉप व्यू। यहां से एक क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें कम से कम 90% लड़के गलत करके आए थे। एक बार रेलवे में पूछा गया था क्वेश्चन, अभी मैं तुमसे पूछूंगा इस पर, पहले इस सिंबल को देख लो। और जो इस, जो इस चीज को गलत कह रहे हैं, क्योंकि मुझे पता है ना प्लेटफॉर्म में कुछ अलग ही दे रखा है, मुझे पता है प्लेटफॉर्म वाले, जो प्लेटफॉर्म एक बुक है उसमें अलग दे रखा है, मुझे पता है, इसीलिए हो सकता है लोगों, लोग ये कहें नहीं, जो यहाँ लिखा है वही एकमात्र सत्य है। क्या है? वही एकमात्र सत्य है, मानो या ना मानो।
रोहित सिंह सर मैं लेट हो गया, कोई बात नहीं, वीडियो बाद में भी देख लेना, चीजें तो रहेंगी आपके पास। ब्राइटनेस कम करो। अब देखो, अब मेरा क्वेश्चन आने वाला है, इस सिंबल को ठीक से देख लो। मैंने बताया ये होता है टॉप व्यू, ये होता है फ्रंट व्यू, यानी कि टॉप व्यू के कहां पर लेफ्ट हैंड साइड में क्या बन रहा है, फ्रंट व्यू। इस चीज को मैं बताऊं कैसे, देखो ये दिख रही होगी स्क्रीन, ज्यादा उधर तो नहीं है, चलो नहीं है। ये देखो फर्स्ट एंगल था, अगर मैं यहां पर एक ये क्या है, ये वस्तु मैंने रख दी, अगर मैंने यहां पर एक वस्तु रख दी तो टॉप व्यू क्या है, टॉप व्यू इसका यहां बन रहा है, अभी कंप्लीट प्रोजेक्शन नहीं, फ्रंट व्यू कहां बन रहा है, यहां पर। इट मींस टॉप व्यू के बगल में लेफ्ट हैंड साइड में ही तो है इसका फ्रंट व्यू। मेरी ये चीज ध्यान से सुनना, इसके अगला क्वेश्चन आने वाला है तुम्हारा। अब टॉप व्यू के सामने मतलब बगल में लेफ्ट हैंड पे ही तो है फ्रंट व्यू, वही तो मैंने बताया कि फर्स्ट एंगल में टॉप व्यू ये है, फ्रंट व्यू ये है इसके बगल में। और थर्ड एंगल में क्या होता है, अगर इसी को थर्ड कर लो, लो इसमें क्या है, टॉप व्यू इधर है और इसके right hand side, right hand side front view इधर है, ठीक है ना। फाइनल प्रोजेक्शन नहीं, सिर्फ फ्रंट व्यू, इस, इसी हिसाब से सिंबल बने होते हैं, ठीक है। अगर जो समझ नहीं पा रहे हैं वो बस इस चीज को अपने मन में उतार लें कि ये सिंबल होता है। अब मेरा क्वेश्चन आ गया, उम्मीद करता हूं कि आपको ये पता होगा। अब मेरा क्वेश्चन आने वाला है, कुमार सर की बुक में यही है सर। कौन कुमार सर? ठीक है भाई, जो भी हो सही यही है, ठीक है ना। चलो अब क्वेश्चन सुनो। एक क्वेश्चन आया जिसमें बहुत लोगों ने गलती की थी, वो गलती ये है, वो गलती बेटा ये थी, क्वेश्चन ये था कि according to third angle projection, ध्यान से सुनना, according to third angle projection यानी कि तृतीय कोण प्रक्षेप के हिसाब से फ्रंट व्यू, क्या फ्रंट व्यू हमेशा कहां बनेगा? क्वेश्चन समझ गए? फ्रंट व्यू हमेशा कहां बनेगा? तृतीय कोण प्रक्षेप के हिसाब से फ्रंट व्यू हमेशा कहां बनेगा, ये क्वेश्चन था। ऑप्शन उसके चार थे। पहले तो तुम मुझे इसका आंसर दे दो, ऑप्शन तो बात की बात है, ऑप्शन इतना पढ़ चुके हो तो आंसर आता होगा। क्वेश्चन मेरा सुन लिया होगा तुम लोगों ने, क्वेश्चन सुन लिया होगा कि तृतीय कोण प्रक्षेप के हिसाब से फ्रंट व्यू हमेशा कहां बनेगा।
हम्म, मैं, मैं, मैं पढ़ रहा हूं, आप लोग आंसर देते रहिए। यस, मैं जो जैसा मुझे चाहिए कुछ लड़कों ने वैसा ही आंसर किया है, यानी कि गलत। मैं, मैं चाहता हूं कि लोग गलत आंसर करें ताकि तभी तो उस चीज को समझाने में अच्छा लगता है। काफी लोगों ने सही भी किया है, लेकिन मेरी चाहत सही की नहीं थी। मेरी चाहत थी आप गलत करें तब मैं उसको करेक्ट करूं, क्योंकि गलत कर रहे हो तो it means कम से कम सोच तो रहे हो वर्टिकल प्लेन पर। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सही है गलत है वो मैं अब तुम्हें बताता हूं। देखो बस जो मुझे सुनना था यहां पर वो तुम लोगों ने बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं, क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। प्रोजेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगे रहना, साथ में डटे रहना, ठीक है ना, हिल गए तो दिक्कत है। इसके बाद एक और चीज पढ़ाऊंगा जब प्रोजेक्शन खत्म होगा, लेकिन बस एक ही वो है कि यार प्रोजेक्शन में भरोसा रखने वाली भी चीज है, क्योंकि है प्रोजेक्शन बहुत बड़ा। मैं पढ़ाता हूं कम, कम का मतलब है मैं सिर्फ उतना पढ़ाने में भरोसा रखता हूं जो जिससे तुम्हें मतलब होगा। मतलब का ये नहीं कि मैं सिर्फ गैस मारता हूं, अंदाजन पढ़ा, अंदाजा नहीं, मुझे पता है जिस चीज पर तुम्हें हाथ टच नहीं करना वहां मैं हाथ ले ही नहीं जाऊंगा। सारी चीजें टू डायमेंशनल बताऊंगा। अब देखो क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन उन्होंने ये पूछा कि according to third angle projection, third angle ये है आपका फ्रंट व्यू, यानी कि वस्तु ये है, फ्रंट कहां बनेगा, यहां पर, हमेशा कहां बनेगा। लोगों ने आंसर किया था, लोगों ने आंसर किया था कि वर्टिकल प्लेन पर, और कई लोगों ने आंसर किया था राइट साइड, किसके, right side of top view. Top view मान लो इधर है और फ्रंट व्यू इधर है, तो लोगों ने आंसर यह भी किया है कि sir right side of, right side of top view, ये आंसर सही है, ये आंसर गलत है। कैसे गलत है सुनो, मैं उनसे नहीं कह सकता कि बेटा जिन्होंने ये आंसर किया है कि सर इसका फ्रंट व्यू किस पे बनेगा, वीपी पे। यार बात तो उनकी भी सही है, फ्रंट व्यू बिल्कुल वीपी पे ही बनेगा, हमेशा वीपी पे ही बनेगा, किस पर, हमेशा वर्टिकल प्लेन पे ही बनेगा। लेकिन यहां पर तुम्हारा एक पेज है, उस पेज को याद रखना वरना गलत कर दोगे आंसर। अगर, अगर यहां पर पेज क्या है, अगर बेटा ऑप्शन में ये देता है कि वीपी के कहां पर, वीपी पर बनेगा, तो तुम आंसर क्या टिक करोगे, वीपी पर ही बनेगा। लेकिन अगर ऑप्शन में यह भी देता है कि वीपी पे बनेगा और साथ में यह भी दे दे कि right side of top view, यानी कि दाहिनी तरफ, किसके, टॉप व्यू के दाहिनी तरफ, तो it means तुम्हारा ऑप्शन वर्टिकल प्लेन नहीं होगा, तुम्हारा ऑप्शन होगा ये सही, क्योंकि यहां पर तुम एक चीज क्लियर हो जाएगी ऑप्शन देख के, कंफ्यूज मत हो, यहां पर ऑप्शन देख के ये चीज क्लियर हो जाएगी कि वो जो पूछ रहा है वो तुमसे सिंबल के हिसाब से पूछ रहा है।
सिंबल के हिसाब से पूछ रहा है। और सिंबल क्या कहता है? फ्रंट व्यू कहां पर बन रहा है? Right hand side of top view. इसलिए मैंने ये क्वेश्चन डिस्कस किया क्योंकि ये क्वेश्चन सच में कंफ्यूजिंग था, चाहे किसी को आए या ना आए लड़के गलत कर देंगे। जब आता है देखो, क्योंकि यार बीपी पे तो बन ही रहा है, कोई डाउट तो है नहीं इसमें, बीपी पे तो बन ही रहा है। लेकिन मैंने क्या कहा, बीपी तो आंसर तुम तब करोगे जब ऑप्शन में ये नहीं होगा, right side of top view. अगर ये ऑप्शन में है तो आप वीपी वाले पोर्शन को टिक मत करना, रिक्वेस्ट है आप इसको टिक करना, क्योंकि उस केस में वो सिंबल से पूछ रहा है तुमसे, किससे? सिंबल से। और सिंबल क्या कहता है कि उसके दाहिनी तरफ बनेगा। मोहित बिसेन, कुछ क्वेश्चन है तुम्हारा? सिंबल में लाइन नहीं होती, कुछ कह रहे हो शायद। गिरीश मिश्रा, मैंने तुमसे पहले ही कहा, मार्केट अगर किसी किताबों का डिस्कस करना है तो कोई मेरे सामने स्टैंडर्ड बुक लेके आया करो। स्टैंडर्ड बुक का मतलब है कोई भी ऐसी किताब जो किसी यूनिवर्सिटी से किसी चीज से मान्यता प्राप्त हो। मैं उन किताबों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करता जो कि क्या कहां पर जो एग्जाम के पंद्रह पंद्रह बीस दिन बीस बीस दिन एक एक महीने पहले लॉन्च कर दी जाती हैं। ठीक है, अगर चीजें लानी है तो थोड़ा मान्यता प्राप्त चीजों से ला, क्योंकि मेरी पढ़ाई उन किताबों से नहीं है। मेरी पढ़ाई कहाँ से है? मेरी पढ़ाई है स्टैंडर्ड किताबों से। मैं मैं तो अपनी स्टैंडर्ड किताब फॉलो करता हूँ कंपटीशन के हिसाब से। कोई ये देखो, पब्लिकेशन कोई अच्छा बुरा नहीं होता, सारे ही अच्छे होते हैं, मेहनत करके ही सब बनाते हैं। लेकिन अब गलत है तो गलत है, उसको उसको सही नहीं किया जा सकता ना। गलत है तो बेटा गलत है, उसको हम कैसे सही कर दें? अब तुम अब उनको शायद तुम्हारा थोड़ा इमोशन जुड़े हों उस किताबों से और तुम कहो कि नहीं सर उसको भी सही करो, तो नहीं कर सकते। आज इतना डिस्कस हो गया, समझ रहे हो ना, कितना जितना आज पढ़ा, ये सारा बेसिक है। ये क्या है? बेसिक। अगर मैं कहूं इसमें कुछ कोई चीज रह तो नहीं गई, तो शायद मेरे हिसाब से तुम्हारा बेसिक में तो कोई चीज नहीं रह गई। कल तुम्हारा स्टार्ट होगा प्रोजेक्शन ऑफ लाइन, और याद रखना अब मैं तुमसे कहूंगा घर जाके आधे घंटे, सिर्फ आज का क्या है, आधे घंटे, घर जाके बस आधे घंटे इस चीज को रिवाइज कर लेना, क्योंकि प्रोजेक्शन ऑफ लाइन में अगर ये चीजें क्लियर नहीं होंगी तो तो घूम जाओगे। मैं हंड्रेड परसेंट। और प्रोजेक्शन ऑफ लाइन में घूम गए तो प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन का क्या होगा, और जब प्लेन का ही नहीं हो पाएगा तो प्रोजेक्शन ऑफ सॉलिड का क्या होगा, और जब सॉलिड का बेटा नहीं हो पाएगा तो सेक्शन ऑफ सॉलिड का क्या होगा। सोचो, पूरी एक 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 चीज चीजों से जुड़ी हुई है। तो हर चीज का ख्याल रखने के लिए आज की क्लास इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आज की है। अगर आज की भी पढ़ ली और बाकी सब इधर उधर हो गई तो चल जाएगा, लेकिन आज की में गड़बड़ है तो बाकी सब में नहीं चल पाएगा, ठीक है। और सुनो, क्वेश्चन भी कराएँगे, अभी इतना समझ तो लो पहले, क्वेश्चन पता है ना मुझे कहाँ से कौन सी चीज़ कहाँ होनी है। बाकी चीज़ें अब क्लास डेली चल रही है आपकी। और दो दो मेरे मुझसे एक ही चीज़ के कमेंट क्यों करते हो बार बार कि अरे सर दो घंटे दो घंटे दो घंटे, दो घंटे भी चलेगी, डेढ़ घंटे भी चलेगी, जितना देखो सिलेबस मुझे पता है ना, ऑक्यूपेशनल सेफ्टी भी मुझे ही पढ़ानी है तुमको, क्या ऑक्यूपेशनल सेफ्टी, तो मुझे पता है कि इसका सिलेबस मुझे कब तक खत्म करना है और बड़े अच्छे से करूंगा, कहीं कहीं जाके पढ़ लेना जा, जाके इससे अच्छे से, क्योंकि ये क्लास स्ट्रिक्टली फॉर एएलपी है, मतलब एएलपी के लिए <clears throat> के ऊपर बेस्ड है। रिवाइज कर लेना, बाकी बातें कल करेंगे। चलिए धन्यवाद। और ये देखिए शेयर भी करो, सब्सक्राइब भी करो, प्रोजेक्शन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझ रहे हो ना, लोगों को बताओ, किताबें पढ़ पढ़ के थ्री थ्री डी में चीज़ें पढ़ पढ़ के कंफ्यूज हो गए। अब देखो पहले पाँच मिनट में मैंने आज क्या किया था, कोई चीज़ बिना उद्देश्य के नहीं की गई है, हर चीज़ के पीछे की प्लानिंग है बेटा। पहले पांच मिनट में मैंने क्या किया था, तुमको थ्री डी डायग्राम दिखवाए थे दो, क्यों दिखवाए थे? मैंने कहा इनको थ्री डी दिखाओ तो ये खुद ही कंफ्यूज होंगे, और तुम हुए। दो तीन कमेंट तुमने देखे कि अरे समझ में नहीं आ रहा है, वो जरूरी था समझो, क्योंकि मैंने कहा थ्री डी देखोगे तभी तो कंफ्यूज होगे, तभी तो यहाँ टू डी में मेरे साथ पढ़ोगे। जब थ्री डी आ जाएगा फिर टू डी में कहाँ मजा आएगा, तो इसलिए दिखाए, क्योंकि सच्चाई से वाकिफ कराना भी जरूरी है। चलिए कल मिलते हैं, इसको आज रिवाइज करना, ठीक है, इसको रिवाइज करना भूलना मत, वरना कल दिक्कत हो जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, चलिए जाइए।